ममता जी आ करके समाजवादी पार्टी को यूपी में कितना वोड दिला देंगी, के सियार आ करके यूपी में कितना वोड दिला देंगी, वो दिला देंगे, लालू जी आ के कितना वोड दिला देंगे, या समाजवादी पार्टी के नेता जाके उनी स्टीटों में कितना वो लेकिन बीते कुछ दिनों में बीजेपी भी उनके निशानी पर रही है अब एक बार फिर सुभास्पा प्रमुख ने कहा कि सपा के लोग खास तोर पर अखलेश यादव उम्प्रकाश राजबर से काफी परिशान है यह बीजेपी की मदद कर रहे हैं अखलेश यादव और तीसरा मोर्चा जो बना रहे हैं समाजवादी पार्टी के लोग ऐसे लोगों को सामिल कर रहे हैं वो भाजपा को जिताने का काम कर रहे हैं मुसल्मानों को गुम्रा करने का काम कर रहे हैं अखलीश यादब पर हमलावर होते हुए ओम प्रकाश राजभर ने ममता, केसियार और लालू यादब को भी लपेट लिया उन्होंने आगे अखलीश यादब को नसीहत देते हुए कहा कि मोर्चा वो बनाओ जिससे वोट मिले यहां मायवती के पास वोट है और कॉंग्रेस के पास वोट है लेकिन आप उनसे गटवंदन नहीं करोगे मुर्चा चिला रहे हैं यूपी में आज के तारीक में चुनावायोग की जो मुहर है उस मुहर के हिसाब से बहुजन समाज पार्टी के पास वोट है भारती समाज पार्टी के पास वोट है तो ओट वालों से यह समझावता नहीं कर रहे हैं बिना ओट वालों से कर रहे हैं सुभास्वा प्रमुग ने ये भी कहा कि सब मिलकर मायवती के घर जाएं वहां कहें कि नीटिश कुमार पीम के दावेदार हैं अगर मायवती नहीं मानती हैं तो आप उन्हीं को प्रधानमंत्री मान लोगा हैं जैसा के चर्चा करते हैं कि हम थीसरे मूर्चे का हम नितिश जी को इस सब मिलिया करके ओट वाले और misin क्या हैं आप बताईए यह अपने पद की गरिमा को भी भूल जा रहे हैं तो इस बात पर अगर मायवत्ती जी अगरी नहीं है नितिश जी के सवाल पर सभी लोगों का जब एक लक्ष है कि हम मोदी जी को अटाना चाहते हैं हम EDCBI से डर रहे हैं तो इन लोगों को मायवत्ती जी को ही मान लेना चाहिए जब लक्ष सबका एक है कि हमको BJP को सत्ता से बिदकल करना है तो फिर उसके PM पत के उमिदवार में कहां चिंता है क किसी को मान लो यह लोग वह काम नहीं कर रहें इस नाते हमने कहा कि जब नितीज को एकसेप्ट मायवत्ती जी न करें तो मायवत्ती जी को ही मना दो उन्हीं को चलो हम लोग आपके साथ वहीं राहुल गांदी को लेकर भी ओम प्रकास राजबर ने टिपड़ी कि अभी तो प्रकास राजबर ने यह साफ एलान कर दिया कि निकाय चुनाओं में पार्टी अकेले लड़ी